वाहिग्रु जी का खाल सा वाहिग्रु जी की फते पंजाब बेदी सिखलाई लायरे सारे ही विद्यार्थियां दा योट्यूब चैनल लर्नवे धर्वेंदर सर विच बहुत-बहुत स्वागता है ते इस वीडियो विच असी करांगे पंजाबी चमाद दस्वी साहित माला पुस्तक विच्चो श्रीगरु अर्जन देव जीदा रचया शबद तू मेरा पिता तू है मेरा माता दोस्तो इस वीडियो विच पहलना से शबद नू पढ़ांगे इस दे आर्थ करांगे अते आंत विच इस दे प्रेशन उत्तर करांगे तू जे अजे तक आप सार्याने योटिब चैनल लर्न विध हर्विंदर सर नू सब्सक्राइब नहीं किता तो चैनल नू सब्सक्राइब जरूर करो ताकि नमिया वीडियो सा आप सार्यानों समय से प्राप्त हो सकनाओ शुरू करते हां दोस्तो शुरू करन तो पहला असी श्रीगरु अर्जन देव जी दे बारे जो साठी पुस्टक विच लिखbirds लिखे है उस्नू पढ़लन दे हाँ श्रीग्रु अर्जन देव जी सिखांदे पंच्वें गुरु हुए हन आप जी दे पिता जीदाना श्रीग्रु रामदास जी अते माता जीदाना माता पाने जी है श्रीग्रु अर्जन्देव जी ने अमरे सर्विच श्री हर्मंदर सहब दी नी एक मुसल्मान फकेर साई मिया मीर पासो रखवाई आप जी ने श्रीग्रु ग्रंद सहब जी दी संपाधना गित्ती श्रिग्रु ग्रंच है विच आप जीदी सब्तो वद्ध बानी दर्च है आप जीदी सब्तो वद्ध पड़ी जानवली रचना सुख्मनी साहिब है आओ हो नसी पड़ने शबद तू मेरा पिता तू है मेरा माता तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंधब, तू मेरा ब्राता बंधब दा अर्थुन्द है रिष्टेदार ते ब्राता दा अर्थुन्द है बड़ा प्रा ते इस विच परमात्मानू क्या गया है? इस जाया अर्थ है कि हे प्रभू तुसी ही मेरी हर पासे रख्या कित्ती है इस करके मिन्नों किसे चीज़ दा डर नहीं अते मिन्नों कोई चिंतावी नहीं है तुम्री किरपा आते तुद पच्छाना तू मेरी ओट तू है मेरा माना ओट दा अर्थुन दा आसरा ते माना दा अर्थुन दा मान करण वाली ताकत तिस दे अर्थ है कि हे प्रभू आप जी दी किर्पा नाल ही मैं आप जी नाल डूंगी सांच पास सक दा हाँ तुसी ही मेरे ओटो कि मेंनों आप जी दा ही सहरा है अते तुसी ही मेरी मान करण वाली ताकत हो तुझ बिन दूज्जा अवर ना कोई सब तेरा खेल अखाड़ा जीओ ते वैसे अखाड़ा दा अर्थ हुँझा खेटन दी था पड़ एथे अखाड़ा दा अर्थ है संसार तिस जय अर्थ है कि हे प्रभू आप जीवर का कोई दुज्जा नहीं है यह जड़ा संसार दा खेड़ चल रहे है वो आप जी द्वारा ही रचे गया है जी जन्त सब तुद्ध उपाई जित जित पाणा तित तित लाई इस जय अर्थ है कि जेड़े भी संसार दे जीव जन्तु हन वो आप जी द्वारा ही रचे गये हैं ते जिस कम विच आप जी दी रजा है उस कम विच आप जी ने सारे जीवानों लाया होया है सब किछ कित तेरा हुवे नाहीं केछ असाडा जीओ ते असाड़ा ता अर्थुन दा असाड़ा या साड़ा ते इस दा यार थै कि जो वी संचार बेच वापर रहा है वो सब कुछ आप जी द्वारा ही हो रहा है ते इस विट साड़े जीमा दा कोई जोर नहीं है नाम ते आये महासुख पाया हर गुण गाये मेरा मन सितलाया नाम ते आये दा अर्थुन दा नाम ते आनाया नाम सिम्रन करना ते महासुख हुन दा सुख तो विब पड़ ते महासुख नोसी कह सक्दियाँ वी आत्मिक अनन्द ते हर दा अर्थ है प्रभू तेस दे अर्थ है कि नाम सिम्र नाल में महा सुख में आत्मी कनंद पालेया है तेस सीतलाया दे अर्थुंद है ठंडा हो जाना तेस दे अर्थ है कि परमात्मा दे गुर्ण गाउन जेड़ा मेरा मन है वो सीतलो ठंडा ठार हो गया है गुर पूरे वजी वदाई नानक जिता बिखाड़ा जियो गुर पूरे वजी वदाई दा अर्थ है कि पूरे गुरु राही वदाई प्रगट होई है या पूरे गुरु दी किरपा नान मेरे मन वेच वदाईया वजरिया है बिखाड़ा है की अर्थ हुझा है? कि और लो इसमें और लहां है, प्रबस चांप में हो गई है त्येसे ज़ाल लग रहा है जई बिखाड़ा है आसी का ओ मैं जित लेया है ते दोस्तों ऐसी का शबद तू मेरा पिता तू है मेरा माता जिसनों असी लाइन बाइन एक्स्प्रेंड किता है ते में नू पूरी उमीद है कि आप सारे नू यह शबद बहुत ही चंगी तरह समझ आ गया होणा असी इस दे प्रशन उत्तर जिस Lynn जो झो यह शबद तू मेरा पिता तू है मेरा माता था कंदरी पा जो श들हां तो मेरा पिता तू है मेरा मतथा किंद्री पाव लिखो यह ईन प्रेशन इस तरह भेंा स्प्रकार है गुरू जी अनुशार प्रभु ही मनुक earnster outta माता पितार रिष्त्त्यदारत प् इस संसार विच जो कुछ भी वापपरदा है वो परमात्मा दी रजा नो सारी हुंदा है परमात्मा दा नाम त्याउन नाल महासुक प्राप्त हुंदा अथे विकारा नाल हो रहे आउखा कोल जित्या जानदा है अगला प्रिशन है अगला प्रिशन है अगला प्रेशन है तू मेरा पिता तू है मेरा माता बाणी आनुसार एस अंसार किसने बढ़ाया है अते किस्त्रा चलता है। जिस कम विच परमात्मा दी रजा है, उस कम विच परमात्मा ने सारे अनू लाया होया है, इस अंसार विच सब कुछ परमात्मा दा किता होया है, साट्डे मनुखा दा कोई जोर नहीं चल सकदा। अगला प्रिशन है श्री गुरु अर्जन देव जी दी रचना तू मेरा पिता तू है मेरा माता अनुसार परमात्मा दा नाम सिब्रन्नाल की लाब हुन्दा है तेज देव तरवे चैसे लिख सकते हैं श्रीग्रु अर्जन देव जी दि रचना तू मेरा पिता तू है मेरा मतानूसार परमातमात्मा दे नाम सिवरनणाल आत्मिक अनंद प्राप्त हुन्दा है परमात्मा दे गोन गाके, मन ठंडा ठार हो जान्दा है पूरण गुरु दे राही ही, मन अंदर आत्मे कुछ आदी हालत प्रबल हो जान्दी है अधे विकारा नाल हो रे योखे कोल वेच जित प्राप्त हुन्दी है हो न सी करांगे छोट उत्रा वाले प्रेशन, वन मारक कॉस्चन्स जिस विट सबतो पहलना तू मेरा पिदा तू है मेरा माता किस दी रचना है इस दा उत्तर श्री गुरू अरजन देव जी श्रीग्रु अर्जन देवजी सिखांदे किन्वें गुरु संग पंज्वें श्रीग्रु ग्रंच से अब इट सब्तो वद बाने किस गुरु से अब दी है श्रीग्रु अर्जन देवजी श्रीगुरु अर्जन देवजी दी सबतो वदपड़ी जानवाली रचना केड़ी है सुखमनी साहिप बंदबदा की अर्थ है रिष्टधार गुरु अर्जन देवजी अनुसार सुख किस तरह प्राप्त हुँदा है नाम सिम्रन नाल या नाम त्याउन नाल भी लिख सकते हूँ जीवजन तु किस से पैदा किते हो एहन परमातमा दे सब धामा ते सद्धा रखा कौन है परमातमा अर्जन देवजी अनुसार एह दुनिया किस दी मर्जी नाल चल दी है परमातमा तुकि परमातमा दी मर्जी नाल या दुनिया चल दी है अगला प्रेशन है तु मेरा पिता तु है मेरा माता बाने विच किस दू बंदा बते भ्रात कहा गया है परमातमा नुँ परमातमा दा नाम सिमर के किस अनंदी प्रापति हुन दी है आत्मिक अनंद दी तू मेरा पिता तू है मेरा माता बाणी नुसर सब कुछ किस करके हो रहा प्रमात्मा करके विखाड़ा तो की पाव है विखम खेड या ओक्खा कोल ते विकारा नाल मन वेच बहुती मुश्कल खेड चल रही है बहुती ओखा कोल चल रही है ते पूरे गुरुदी किरपा नाल ही है ओखा कोल है और जित्ते आ जन्द है श्रीगुरु अर्जन देजी नुसा नाम से म्रन नाल की प्राप थुणदा है आत्मी कननद या महासुख नाम ते आए महासुख पाया अखाड़ा तो की पाव? खेटड़ण दी था? पर तू मेरा पिता तू है मेरा माता रचना दे अनुसार तुसी संसार भी लिख सगदे हो असाड़ा तो की पाव है असाड़ा तो पाव है असाड़ा सित लाया दा की अर्थ है इस दा अर्थ है ठंडा हो जान गुर पूरे वजी वदाई तो की पाव है इस दा उत्तर है पूरे गुरू राही वदाई प्रगट होई है ते दोस्तों ऐसी गे इस शबत दे अध छोटे उत्राँ वाले प्रशन मैंनू पुरी उमीद है कि आप सार्यानू ऐस शबत बहुत ही चंगी तरह समझा आगया होना ते साड़े नालाब सार्याने इस दे प्रशन उत्तरवी हल कर ले होने मिलांगे आप सार्यानू अगले वीडियो दे विज अगले पार्ट दे नाल उतों तक अपने द्यापक सिर्दार हर्विंदर सिंग नू द्यो इजाजत स्रीयकाल